Hello class ten students, welcome करती हूँ मैं आपका। अभी CBSE की तरफ से एक लेटेस्ट अपडेट अभी अभी आया है जिसे मैं आप सबके सामने लेकर आई हूँ। बहुत सारे क्वेश्चंस आपके मन में, कब रिजल्ट आएगा, कैसे आएगा। तो आपका रिजल्ट जो फाइनल हो चुका है 15 जनवरी को आएगा, मीन्स नेक्स्ट वीक आपका रिजल्ट आएगा। और ये आप कहाँ चेक कर सकते हैं? CBSE की official website पर आप चेक कर सकते हैं आपका रिजल्ट। बट अगर आपको डाउनलोड करना है तो पहले की तरह जैसे इतने सालों से होता रहा है तो नेम वाइज आप रिजल्ट जो है वो डाउनलोड नहीं कर सकते। आप सिर्फ चेक कर सकते हैं 15 जनवरी को, जिसके लिए आपको आपके रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर की रिक्वायरमेंट होगी। इनकेस किसी बच्चे का रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मिल पा रहा है या खो गया है तो अपने स्कूल से जाके ये रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर ले सकता है, जिससे आप ऑनलाइन website पर अपना रिजल्ट जो है वो चेक कर सकते हैं। बट अगर आपको डाउनलोड करना है आपका रिजल्ट तो वो सेम टाइम पे नहीं होगा, पाँच से दस दिन आपको वेट करनी पड़ेगी और डाउनलोड करना पड़ेगा आपको digilocker की website पर या C B S E dot N I C dot in से आप पाँच से दस दिन के बाद उसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ क्वेश्चन आता है कि आप रिजल्ट चेक कैसे करें। सबसे पहले आपको CBSE की official website खोलनी है, W W W dot C B S E dot G O V dot in two thousand twenty two पर जाना है। वहाँ लिंक पर क्लिक करना है मेन website की, जहाँ पर CBSE result लिखा हुआ आएगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा। वहां पर आपको पता चलेगा class 10 और class 12 का term 1 का रिजल्ट। वहां आपने जो भी क्लास है आपकी, आपने रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर रोल नंबर दोनों में से कुछ भी एंटर करना है और रिजल्ट बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो subject wise arts, commerce, science, जिनका भी जो भी सब्जेक्ट है, टेंथ के जो है बच्चे, उनका जो है रिजल्ट वहां पे शो हो जाएगा। उसके बाद आप इसे आफ्टर फाइव टू टेन डेज आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और फ्यूचर के लिए सेव भी कर सकते हैं इसकी, या इसकी प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। तो प्रिंट आउट लेने से पहले आपको सारी डिटेल्स चेक करनी है कि जितनी भी चीजें हैं वो सभी करेक्ट हैं, आपका नाम, आप date of date, everything should be correct, ठीक है। तो आप इस तरह से अपना रोल नंबर और या रजिस्ट्रेशन के थ्रू अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो all the very best for your exam result. चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, अपना रिजल्ट जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you.